Hello everyone, this is Jatin Malhotra and welcome to Malhotra hair replacement. आज की वीडियो का टॉपिक है कि फिक्सिंग, टेपिंग और क्लिपिंग सिस्टम, इन तीनों प्रोसीजर में क्या फ़र्क है, किस यूज़र को किस प्रोसीजर में अपना hair patch लगवाना चाहिए और क्या इनकी एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, हम इस बारे में बात करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको तीनों प्रोसीजर में डिफरेंस बता देता हूं और किस यूज़र के लिए कौन सा प्रोसीजर सही है। तो जो हमारा क्लिपिंग मेथड है ये उन यूज़र्स के लिए है जो अपना बीच का एरिया शेव नहीं कराना चाहते, या बहुत सारे यूज़र्स ऐसे होते हैं जो कैजुअल बेसिस पे अपना hair patch यूज़ करते हैं। जैसे कोई शादी फंक्शन अटेंड करना है तो पैच लगा लिया, या कहीं पे घूमने जा रहे हैं, या उनको मतलब जब भी एक अच्छा गेटअप चाहिए कैजुअल बेसिस पे तो पैच लगा लिया, बाकी नॉर्मल डेज में अपना पैच उतार के रख दिया और जो उनकी कंडीशन है वो एज it is ही रहती है। और अगर हम बात करें फिक्सिंग की, तो फिक्सिंग में आपको अपना ये जो बीच का एरिया है इसको शेव कराना पड़ेगा, तभी हम इसमें आपका hair patch फिक्स कर पाएंगे और आपको हमारे पास मंथली सर्विसिंग के लिए भी आना पड़ेगा। हम ही आपका hair patch रिमूव करके सर्विसिंग प्रॉपर करके दोबारा उसको रिफिक्स करेंगे। बाकी जो क्लिपिंग सिस्टम है वो आप घर पे खुद भी कर सकते हैं, 2 मिनट लगते हैं, उतारा लगाया, तो उसमें आपको मेंटेनेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी एक इसमें तीसरा मेथड आता है टेपिंग का। टेपिंग सिस्टम उनके लिए है जैसे जितने भी हमारे दिल्ली के बाहर के क्लाइंट्स हैं, या जिनके घर के आसपास सर्विस सेंटर नहीं है, या जो लोग खुद सेल्फ सर्विस करना चाहते हैं हफ्ता 10 दिन में, तो टेपिंग सिस्टम उनके लिए है। टेपिंग सिस्टम में भी आपका बीच का जो एरिया है वो हमें शेव करना पड़ेगा। उसमें यह है कि आप हफ्ता 10 दिन अपना टेपिंग में चला सकते हैं एंड फिर उस tape को रिमूव करके आप दोबारा उसको नई tape लगा के अपना फिर से उसको फिक्स कर सकते हैं। तो इसमें 15-20 मिनट 25 मिनट लगते हैं। अगर आपने हमारी सेल्फ सर्विस की वीडियो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूं, आप हमारी सेल्फ सर्विसिंग की वीडियो देख सकते हैं। और रही बात रात को पैच उतार के सोने की, तो बहुत लोग कहते हैं कि हम अपना पैच रात को उतार के अपना कंफर्टेबली सोना चाहते हैं बिना पैच के, तो फिक्सिंग मेथड में तो ये आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन जो क्लिपिंग और टेपिंग मेथड है, दोनों मेथड में आप अपना रात को पैच उतार के आराम से सो सकते हैं। ये तो हो गया बेसिक डिफरेंस तीनों प्रोसीजर में, बहुत ही ईजी है। अब आप ये देख लें कि आपको क्या चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं अपना बीच का एरिया शेव नहीं कराना चाहता, या आप कैजुअल बेसिस पे पैच यूज़ करते हैं, तो आपके लिए क्लिपिंग है। अगर आप फिक्स कराना चाहते हैं और मंथली आपको सर्विस के लिए आने में कोई दिक्कत नहीं है तो आप फिक्स करा सकते हैं। और रही बात टेपिंग की, आप किसी भी वजह से सर्विस सेंटर नहीं जा सकते या आप घर पे खुद सेल्फ सर्विस भी करना चाहते हैं तो आप टेपिंग में जाइए। अब बात करते हैं तीनों मेथड्स के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की। सबसे पहले अगर मैं बात करूं क्लिपिंग की, तो क्लिपिंग में तो एडवांटेजेस ये हैं कि आपको अपने जो बाल हैं वो आपके एज it is रहेंगे, आपको शेव कराने की ज़रूरत नहीं है। आप जब चाहें अपना पैच उतार सकते हैं, लगा सकते हैं, 2 मिनट लगते हैं।
और बिल्कुल ही ज़ीरो मेंटेनेंस प्रोसीजर है, आपको सर्विस सेंटर जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं करना। ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपने पास एक tape रखनी पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे केसेस में क्या होता है, लोगों के आगे के बाल नहीं होते। तो अगर आपके आगे के बाल हैं तब तो 4 clip लग जाएंगे, अगर आपके आगे के बाल नहीं है तो आपको उसमें फ्रंट में tape लगानी पड़ेगी। उसमें भी बहुत ज़्यादा कोई मुश्किल काम नहीं है, 2 मिनट का काम है। तो ये है क्लिपिंग के एडवांटेजेस। अगर मैं बात करूँ क्लिपिंग की डिसएडवांटेज की, तो एज सच उसमें कोई डिसएडवांटेज नहीं है। बस आप ये कह सकते हैं कि अगर आप ज़्यादा टाइम के लिए clip यूज़ करते हैं, 3 साल, 4 साल, 5 साल के लिए, तो जिस एरिया में आपका clip लगता है वहाँ से आपके बालों का डैमेज हो सकता है। लेकिन उसका भी तरीका है, उसका भी प्रोसीजर है clip लगाने का, उतारने का। अगर आप उस तरीके से करते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं होगा। वो जब आप हमारे पास आएंगे तो हम आपको यहाँ पे करके दिखाएंगे, आप खुद भी अपने हाथ से कर सकते हैं ताकि आपको घर पे दिक्कत ना आए। क्लिपिंग की मैं एक एडवांटेज और बताना चाहूँगा आप लोगों को। क्लिपिंग में क्या होता है, आपके जो पैच की लाइफ है वो डबल हो जाती है। क्यों? क्योंकि रात को आप पैच उतार के रखते हैं, सर्विस उसमें होती नहीं है, तो पैच का वियर एंड टीयर बहुत कम होता है, उसमें वॉश भी कम होता है, वो कंघी भी कम होती है। तो पैच की वियर एंड टीयर कम होने की वजह से उसकी लाइफ जो है फिक्सिंग के कंपैरिजन में डबल हो जाती है। अब अगर बात करें फिक्सिंग की एडवांटेज की, तो फिक्सिंग की सबसे बड़ी एडवांटेज यही है कि जैसे बहुत लोग बोलते हैं कि हमें घर पे पैच उतारना या tape चेंज करना या ये सब झंझटबाजी नहीं चाहिए, 20, 25, 30 दिन में अपनी सर्विस कराएं और उसके बाद कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप उसमें शैम्पू कंडीशनर करो, रात को सो, उसमें जिम जाओ, बिना बाइक के हेलमेट चलाओ, सारी एक्टिविटीज़ उसी में ही होंगी। आपने बस अपनी 20 से 30 दिन के बीच में सर्विस सेंटर जाके सर्विस करानी है। वहीं मैं अगर बात करूँ फिक्सिंग की डिसएडवांटेज की, तो एज सच फिक्सिंग में कोई डिसएडवांटेज है नहीं। बस आप ये कह सकते हैं कि आपकी एक मंथली सर्विस कॉस्ट ऐड हो जाती है और बहुत ही नॉर्मल है। अब आप किसी सर्विस सेंटर जाएंगे, अपनी प्रॉपर सर्विस कराएंगे, साइड के बालों की कटिंग है, हेड मसाज है, हेड की क्लीनिंग है, पैच की सर्विस है, दोबारा रीफिक्सिंग है, तो आप इसको एक तरह से डिसएडवांटेज कह भी सकते हैं और नहीं भी कह सकते। बहुत लोग हैं इसे डिसएडवांटेज मानते हैं, बहुत लोग नहीं मानते, तो ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, आप खुद अपना डिसीजन ले सकते हैं। अब अगर बात करें टेपिंग मेथड की एडवांटेजेस की, तो टेपिंग मेथड की एडवांटेज ये है कि आप हफ्ता, 10 दिन, 15 दिन, जब आपका मन करे आप घर पे खुद पैच उतार के उसकी सेल्फ सर्विस कर सकते हैं। आपको रात को सोने से पहले उतार के रखना है पैच, वो आप उसमें कर सकते हैं। तो ये आपके हाथ में है, आपको बहुत ही ज़्यादा इंडिपेंडेंस मिल जाती है जब मर्जी पैच उतारने की, लगाने की।
अब अगर इसकी डिसएडवांटेज की बात करें तो डिसएडवांटेज ये है इसमें कि आपको इसकी खुद सेल्फ सर्विस करनी पड़ेगी, आपको पुरानी tape हटानी पड़ेगी, पैच वॉश करना पड़ेगा, आपको पास के सलून में जाके अपने साइड के बालों की सेटिंग करानी पड़ेगी, जो आपके बीच के एरिया में जो बालों की ग्रोथ है आपको उसको ट्रिमर से हटाना पड़ेगा एंड दोबारा उसमें नई tape लगा के आपको खुद अपने हाथ से ही उसमें फिक्स करना पड़ेगा। तो ये आप डिसएडवांटेज उसको कह सकते हो कि उसमें आपको थोड़ा अपना टाइम देना पड़ेगा। बाकी एज सच कोई टेपिंग की कोई डिसएडवांटेज है नहीं। सो गाइज, ये तो हो गई तीनों मेथड्स की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की बात और कौन से यूज़र के लिए कौन सा प्रोसीजर सही है। तो अब बात करते हैं कि इसमें मेन पॉइंट ये है कि तीनों मेथड इंटरचेंजेबल है। इसका मतलब आप पहले क्लिपिंग में पैच लगा सकते हैं और आगे चल के आप उसको फिक्स कराने का या टेपिंग में यूज़ करने का डिसीजन लेना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। पहले उसको फिक्स करा सकते हैं, बाद में क्लिपिंग करा सकते हैं। तो तीनों मेथड्स आपस में इंटरचेंजेबल हैं। आप अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग, जैसे बहुत लोग होते हैं कि पहले मैं सिर्फ टेपिंग में यूज़ करके देखना चाहता हूँ और अगर मेरे को अच्छा लगा, समझ आया तो फिर मैं उसको बाद में फिक्स करा लूँगा, या क्लिपिंग में यूज़ करना चाहता हूँ और बाद में फिक्स कराना चाहता हूँ। तो तीनों मेथड्स इंटरचेंजेबल है, आप जब मर्जी चाहें जो मर्जी प्रोसीजर में जा सकते हैं। अब बात करते हैं तीनों मेथड्स की प्राइसिंग की और लाइफ की। तो प्राइसिंग देखिए तीनों मेथड्स की सेम है, आपने बस पैच की कॉस्ट देनी है। अगर आपको क्लिपिंग चाहिए, टेपिंग चाहिए, फिक्सिंग चाहिए, वो हमारी हेडेक है, वो हम इसी में ही करके देंगे। बहुत लोगों को लगता है कि clip वाला hair patch कुछ अलग आता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये क्लिप्स ऐसे होते हैं, इसी में ही हम आपकी स्टिचिंग करेंगे अगर आपको clip में चाहिए तो। बाकी फिक्सिंग और टेपिंग तो इसी में होती ही है। और रही बात लाइफ की, तो लाइफ जो है मैंने आज जैसे आपको पहले बताया, clip में लाइफ डबल हो जाती है, आपका पैड 1.5-2 साल 2.5 साल भी चल सकता है। और रही बात फिक्स की, तो फिक्स में 10 महीने, साल, सवा साल ही चलता है पैच। सो गाइज, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं ये मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much.